हेलो दोस्तों, welcome to STUDYUNIVERSE Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 24 अप्रैल 2019 और यह हमारी 135वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर MpGK और करंटअफेयर्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर जरूर करेंगे। दोस्तों, आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का क्वेश्चन है, आप इसका आंसर टिक करके दे सकते हैं। हाल ही में किस देश में आपातकाल घोषित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है श्रीलंका। हाल ही में श्रीलंका में आपातकाल घोषित किया गया है। हाल ही में श्रीलंका में बम धमाके हुए, इसमें 300 से ज़्यादा लोगों की मौत हो गई और 500 से ज़्यादा लोग घायल हुए हैं। इन धमाके को होटलों और गिरजाघर में किया गया है। दोस्तों, श्रीलंका में आपातकाल केवल वहां के राष्ट्रपति लगा सकते हैं। दोस्तों, अब बात आई है श्रीलंका की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है श्रीलंका को दर्शाती है। श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनपुरे कोट्टे, करेंसी है श्रीलंकन रुपया। श्रीलंका के राष्ट्रपति हैं मैत्रीपाला सिरिसेना और प्रधानमंत्री हैं रानिल विक्रमसिंघे। तो दोस्तों, इतना आपको श्रीलंका के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश में एशियन टी अलायंस लॉन्च किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है चीन। हाल ही में चीन में एशियन टी अलायंस लॉन्च किया गया है। 5 चाय उत्पादक और उपभोक्ता देशों के बीच यह लॉन्च किया गया है। इसमें भारत, चीन, इंडोनेशिया, श्रीलंका और जापान के चाय संघ शामिल हुए थे। दोस्तों, इस अलायंस का मुख्य उद्देश्य चाय व्यापार, सांस्कृतिक आदान प्रदान, तकनीकी आदान प्रदान और चाय संवर्धन को बढ़ावा देना है। दोस्तों, अब बात आई है चीन की, तो आपको मैप में चीन के बारे में बता दें। मैप में ये जगह चीन को दर्शाती है। चीन की राजधानी है बीजिंग, करेंसी है रेनमिनबी और चीन के राष्ट्रपति हैं शी जिनपिंग। तो दोस्तों, इतना आपको चीन के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कौन सा देश में एडवांस मलेरिया टीके का परीक्षण करेगा? जिसका सही ऑप्शन है मलावी। हाल ही में मलावी देश एडवांस मलेरिया टीके का परीक्षण करेगा। अफ्रीका और एशिया महाद्वीप में लाखों लोग मलेरिया के कारण मर जाते हैं। दोस्तों, इस मलेरिया टीके का नाम मॉस्को रिस्क रखा गया है। अब ये टीके का परीक्षण मलावी में किया जाएगा, तो आपको मैप में मलावी के बारे में बता दें। मैप में ये जगह मलावी को दर्शाती है। मलावी की राजधानी है लिलोंगवे और करेंसी है क्वाचा। मलावी के राष्ट्रपति हैं पीटर मुथारिका। तो दोस्तों, इतना आपको मलावी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन।
हाल ही में आयुष मंत्रालय और किस संस्थान के बीच समझौता किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है सी एस आई आर. हाल ही में सी एस आई आर और आयुष मंत्रालय के बीच एक समझौते पर हस्ताक्षर हुए हैं। हाल ही में अनुसंधान और शिक्षा के सहयोग में बढ़ावा देने के लिए इन दोनों के बीच हस्ताक्षर हुए हैं। दोस्तों, अब बात आई है सी एस आई आर की, तो आपको इसके बारे में बता दें, इसका full form council of scientific and industrial research होता है। इसके फाउंडर हैं Shanti Swarup Bhatnagar. C S I R की स्थापना 26 सितंबर 1942 में की गई थी और सी एस आई आर के डी जी हैं शेखर सी मुंडे। तो दोस्तों, इतना आपको सी एस आई आर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब सिविल सेवा दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है 21 अप्रैल। हाल ही में 21 अप्रैल को सिविल सेवा दिवस मनाया गया है। इस अवसर पर प्रशासनिक सुधार और जन शिकायत विभाग द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है इम्पोर्टेंट डेज की, तो अप्रैल में अभी तक जितने भी इम्पोर्टेंट डेज हुए हैं उनके बारे में आपको बता दें। दोस्तों, 2 अप्रैल को विश्व आत्मकेंद्रित जागरूकता दिवस मनाया गया और इसकी थीम थी असिस्टिव टेक्नोलॉजी एक्टिव पार्टिसिपेशन। इसके बाद 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस मनाया गया और इसकी थीम थी हिंद महासागर अवसरों का महासागर। तो इतना आपको समुद्री दिवस के बारे में याद रखना है। फिर 7 अप्रैल को विश्व स्वास्थ्य दिवस मनाया गया और इसकी थीम रही सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज। दोस्तों, इसके बाद 10 अप्रैल को विश्व होम्योपैथिक दिवस मनाया गया। यह दिवस doctor Christian Friedrich Samuel Hahnemann के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। 15 अप्रैल को हिमाचल दिवस मनाया गया। 18 अप्रैल को विश्व धरोहर दिवस यूनेस्को द्वारा मनाया गया। हाल ही में किसने लीग वन खिताब जीता है? तो इसका सही ऑप्शन है पेरिस सेंट जर्मन। हाल ही में पेरिस सेंट जर्मन ने लीग वन का खिताब जीता है। पीएसजी ने फाइनल में मोनाको को 3-1 से हराकर यह खिताब जीता है। दोस्तों, अब बात आई है लीग वन की, तो आपको बता दें यह लीग फ्रांस में खेली जाती है और यूरोप की टॉप लीग्स में से एक है। दोस्तों, सेंट इतियाने यह अब तक लीग वन के 10 खिताब जीत चुका है। फिर इसके बाद पेरिस सेंट जर्मन है, यह 6 बार जीत चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस राज्य में अग्नि खेली फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है? जिसका सही ऑप्शन है कर्नाटक। कर्नाटक में यह अग्नि खेली फेस्टिवल आयोजित किया जा रहा है। कर्नाटक के दुर्गापुर मंदिर में यह फेस्टिवल आयोजित किया गया है। यह फेस्टिवल 8 दिन तक चलता है। लोग एक दूसरे पर जलती हुई मशाल फेंकते हैं।
दोस्तों, अब बात आई है कर्नाटक की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह है कर्नाटक को दर्शाती है। कर्नाटक की स्थापना 1 नवंबर 1956 में की गई थी। गवर्नर हैं वजुभाई वाला, मुख्यमंत्री हैं एच डी कुमार स्वामी और कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु। तो दोस्तों, इतना आपको कर्नाटक के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में करियर फास्ट पंख 2019 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है इंदौर। हाल ही में इंदौर में फेस्ट पंख 2019 का आयोजन किया गया है। इस कार्यक्रम का आयोजन एक निजी संस्था द्वारा किया गया है। इसमें करीब 3000 लोगों ने भाग लिया। इस एविएशन में करियर से जुड़ी बारीकियों और ट्वेल्थ क्लास के बाद स्टूडेंट को करियर गाइडेंस दिया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में धनसुआ गोसाई मंदिर को राज्य संरक्षित घोषित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है बालाघाट। हाल ही में बालाघाट के गोसाई मंदिर को राज्य संरक्षित घोषित किया गया है। राज्य संस्कृति विभाग के प्राचीन स्मारक, पुरातात्विक स्थल और अवशेष अधिनियम 1964 के तहत यह मंदिर राज्य संरक्षित घोषित किया गया है। दोस्तों, अब बात आई है बालाघाट की, तो कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको बालाघाट जिले के बारे में बता दें। मराठी में बाला का अर्थ होता है उत्तम। दोस्तों, इस जिले का आकार उड़ती चिड़िया जैसा है और इस जिले को शिकारियों का स्वर्ग भी कहा जाता है। देश के 80% मैंगनीज का उत्पादन बालाघाट जिले से ही होता है। लौंजी का किना और कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यह बालाघाट में ही स्थित है। वन राज्यिक महाविद्यालय भी बालाघाट में बनाया गया है। दोस्तों, बरवेली में एशिया का सबसे बृहद मैगजीन भंडार है। तो इतना आपको बालाघाट जिले के बारे में याद रखना है। हाल ही में देश में कितने नए न्यूक्लियर पावर प्लांट स्थापित किए जाएंगे? तो इसका सही ऑप्शन है 12। हाल ही में भारत में 12 न्यूक्लियर पावर प्लांट स्थापित किए जाएंगे। डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के सचिव के एन व्यास ने इसकी जानकारी दी है। दोस्तों, अभी यह तय नहीं हो पाया है कि किस जगह स्थापित किए जाएंगे, परंतु 12 न्यूक्लियर पावर प्लांट स्थापित जरूर किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाणसागर परियोजना में Madhya Pradesh सहित कितने राज्यों की साझेदारी है? तो इसका सही ऑप्शन है दो राज्य। Madhya Pradesh सहित बिहार और उत्तर प्रदेश, इन दोनों राज्यों की बाणसागर परियोजना में साझेदारी है। दोस्तों, Madhya Pradesh के शहडोल जिले में बहुउद्देशीय परियोजना सोन नदी पर बनाई जा रही है। दोस्तों, बाणसागर परियोजना का निर्माण 24 मई 1978 में हुआ था और इसकी पूरी तरह शुरुआत 25 सितंबर 2006 में की गई थी। बाणसागर बांध की ऊंचाई 60 मीटर है और लंबाई है 1020 मीटर। इस पर विद्युत उत्पादन 624 मेगावाट का किया जाता है। तो दोस्तों, इतना आपको बाणसागर परियोजना के बारे में याद रखना है। हाल ही में किसने एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है? जिसका सही ऑप्शन है बजरंग पूनिया। हाल ही में बजरंग पूनिया ने एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है। चीन के शियान में चल रही इस चैंपियनशिप में भारत के बजरंग पूनिया ने गोल्ड मेडल जीता है। इन्होंने कजाकिस्तान के सयात वेक ओकासोव को 12-7 से हराकर यह गोल्ड मेडल जीता है। दोस्तों, आपको बता दें, बजरंग पूनिया हाल ही में दुनिया के नंबर वन पहलवान बने हैं पैंसठ किलोग्राम वर्ग में। तो दोस्तों, इतना आपको बजरंग पूनिया के बारे में याद रखना है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल STUDYUNIVERSE को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, 30 इंपॉर्टेंट डेज से रिलेटेड हमारी एक और सीरीज़ का तीसरा पार्ट हाल ही में रिलीज़ हो चुका है, जिसे आप जाकर देखिए। इसमें Madhya Pradesh के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, साथ ही फिजिक्स, बायो और केमिस्ट्री के भी क्वेश्चन लिए गए हैं जो ओल्ड पेपर में देखे गए हैं, इन क्वेश्चंस को लिया गया है। तो आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।